नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपको जेजेन न्यूस की एक और खास कराउन रिपोर्ट पे इस वक्त जेजेन की टीम मौझूद है हलवानी के शुशी लातिवारी हस्पताल में आपको बता दे कि यहां हम इसली मौझूद है क्योंकि यहां से एक गोलिकान का जो मामला है वो सामने आया है अलाकि जो मामला है वो बाचपुर का है लेकिन जिन लोगों को गोली लगी है उनको रैफर करके हलवानी की शुशी लातिवारी अस्पताल में इलाज के लिए बढ़ती कराया है अब आप जानना चाहेंगे कि इस पूरे गोलिकान का आखिर कारण क्या रहा और क्यों इतनी बड़ी घटना जो है वो बाचपुर जैसे शहर में घटित हो गई जब हमाई टीब ने और हमने इन लोगों से बात करी लिटों से बात करी पी लिटों के परिजुरों से बात करी तब उन्होंने हमें बताया कि जो रंजिश थी और उसके बाद जो कुछ युवा थे वो इन लोगों की गाउं में खनन को लेकर पहुंचे हुए थे अब जो खनन को लेकर इन लोगों ने विरोथ किया तो जो गोली कांड है ये घटना घटी थुई यानि कि लोगों के और से गोली चलाए गए जिसमें तीन युवा जो हैं वो पूरी तरह से घायल हो गए हैं जो जानकारी ये भी मिल रही है कि जो जिनकी और से गोली चलाए गई थी वो लगवक 14-15 जने थे और ये जो लोग थे वो 3-4 जने थे क्योंकि इन लोगों को पता ही नहीं था कि इस तरह की घटा है वो घट जाई की साथ ही जो पीडित है उन्होंने हमें बताया था कि इससे पहले भी इनको पॉलिस्टेशन में ये शिकायत दर्च कराई हैं इन लोगों के हिलाब जान से मानने की धंकी जो है वो दी गई है जिस सरह से पीडितों ने हमें बताया था और आपको बता दे कि पीडित के तरफ से पुलिस्टेशन में F.I.R. भी दर्च किराई गई लेकिन किसी तरह की कोई कारवाई इस और नहीं हुई है जिसके चलते आज ये गोलिकान की जो घटना है वो सामने आई है जब पीडितों को यहां पर गोली लगी तो उनकी जो दोस्त थी पहले उनको अस्पतार लेके गए उसके बाद इन लोगो को शुचिला तिवारी अस्पतार रैफर किया गया अलाकि यहां पर उनका उपचार के बाद थोड़ी ही देर में लोगों को चिट्टी दे दी जाएगी लेकि सोचने वाली ये बात है कि बाच्पु जैसे शहर में खुले आम 14-15 लोग हातों में बंदूग लेके हातों में हत्याल लेके खुले आम घूम रहे हैं अईसे में पुलिस प्रशाशन की अधिकारी कहां पर है ? क्या ? पुलिस क इस बात का जड़ा सब इल्म नहीं है कि उनके शहर में जो बात घंच रहे है ? खनन को लेकर ये जो बात जो सामने आई है इस पर पुलिस प्रशाशन की कायरे बनाली पर भी सवाल उठने लाजमी कहीं न कहीं पर है और इस तरह से दिन दहाडे गोली कांड होना शहर के लिए और साथ ही पूरे चिले के लिए बहुत बड़ा सवाल ये निशान खड़ा करत जो आरोपी है उनकी पहले से ही रंजिष्ट थी और स्कूल टाइम से रंजिष्ट है वो चली आ रही थी और अब जो खरन को लेकर ये लोग महां पहुंचे थे तो खरन के विरोध में जब लोग उतरे तो जो विरोध है वो कहीं ना कहीं गोली कांड में तब्दील हो गया दूड़ना है और पूरे जो प्रकरण है उसमें आरोपी जो जो सनलत है उनको सलाकों के पीछे डालना है तो ये थी जेजन की खास प्राउन रिपोर्ट मैं निश्रा अपने सहियों की गणेश के साथ जेजन नियूस हल्दवानी नमस्कात